Nitish Kumar नौवीं बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं। यह एक रिकॉर्ड है। इतना ही नहीं, Nitish Kumar पांच बार सीएम रहते अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। Nitish Kumar ने सात दिन के मुख्यमंत्री से लेकर नौवीं बार के मुख्यमंत्री तक का लंबा सफर तय किया है। ये दिखाता है कि Nitish Kumar कितने जुनूनी और कुशल राजनीतिज्ञ हैं। वह ऐसे राजनीतिज्ञ हैं, दोस्ती और दुश्मनी की दो धारी तलवार हमेशा साथ लिए रहते हैं। कब और कहां किस धार का इस्तेमाल करना है यह उन्हें बखूबी आता है। पर वह हमेशा ही इतने राजनीतिक कौशल वाले नहीं थे। समय के साथ साथ वह राजनीतिक रूप से परिपक्व हुए और खुद को बिहार के सबसे सफल राजनीतिक के रूप में स्थापित किया। Nitish Kumar के जीवन में एक वक्त ऐसा भी आया था जब वो राजनीति छोड़कर ठेकेदारी में आने का मन बना चुके थे। बात 1977 के विधानसभा चुनाव के वक्त की है। नालंदा जिले की हरनौत सीट से 26 साल का एक लड़का जनता पार्टी के टिकट पर पहली बार चुनाव लड़ रहा था। इस चुनाव में जनता पार्टी ने 214 सीटें जीती और संतानवे हारी। इन संतानवे हारी सीटों में हरनौत भी थी। इस सीट से हारने वाले 26 साल के उस युवा नेता का नाम था Nitish Kumar. वही Nitish Kumar जो बाद में केंद्रीय मंत्री और फिर बिहार के मुख्यमंत्री बने। नीतीश को पहले चुनाव में जिससे हार मिली थी उनका नाम था भोला प्रसाद सिंह। भोला प्रसाद सिंह वही नेता थे जिन्होंने चार साल पहले ही नीतीश और उनकी पत्नी को कार में बिठाकर घर तक छोड़ा था। नीतीश पहली हार को भूलकर 1980 में दोबारा इसी सीट से खड़े हुए, लेकिन इस बार जनता पार्टी सेक्युलर टिकट पर। इस चुनाव में भी नीतीश को हार मिली। वो निर्दलीय अरुण कुमार सिंह से हार गए। अरुण कुमार सिंह को भोला प्रसाद सिंह का समर्थन हासिल था। इस हार के बाद नीतीश इतने निराश हो गए कि उन्होंने राजनीति छोड़ने का मूड बना लिया। इसकी एक वजह यह भी थी कि नीतीश को यूनिवर्सिटी छोड़े सात साल हो गए थे और शादी हुए भी काफी समय हो चुका था, लेकिन इन तमाम सालों में वो एक पैसा भी घर नहीं लाए थे। इन सबसे तंग आकर नीतीश राजनीति छोड़कर एक सरकारी ठेकेदार बनना चाहते थे। वो कहते थे, कुछ तो करें, ऐसे जीवन कैसे चलेगा। हालांकि वो ऐसा नहीं कर पाए। लगातार दो चुनाव हारने के बाद नीतीश उन्नीस सौ पचासी में तीसरी बार हरनौत से खड़े हुए। इस बार वे लोकदल के कैंडिडेट थे। इस बार चुनाव में नीतीश इक्कीस हजार से ज्यादा वोटों से जीते। उन्होंने कांग्रेस के बृजनंदन प्रसाद सिंह को हराया। नीतीश ने आखिरी बार उन्नीस सौ पंचानवे में विधानसभा चुनाव लड़ा था। हालांकि उन्होंने बाद में इस सीट से इस्तीफा दे दिया और उन्नीस सौ छियानवे की लोकसभा चुनाव में खड़े हुए। उन्नीस सौ पचासी में पहली बार विधायक बनने के बाद नीतीश उन्नीस सौ नवासी के लोकसभा चुनाव में बाढ़ से जीतकर लोकसभा पहुंचे। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में लगातार दूसरी बार यहीं से लोकसभा चुनाव जीते। नीतीश छह बार लोकसभा के सांसद रहे हैं। तीसरी बार उन्नीस सौ छियानवे, चौथी बार उन्नीस सौ अंठानवे।
और पांचवी बार उन्नीस सौ निन्यानवे में लोकसभा चुनाव जीते। नीतीश ने अपना आखिरी लोकसभा चुनाव 2004 में लड़ा। उस चुनाव में नीतीश बाढ़ और नालंदा दो जगहों से खड़े हुए थे। हालाँकि बाढ़ सीट से वो हार गए थे और नालंदा सीट से जीत गए। यह नीतीश का आखिरी चुनाव भी था। इसके बाद से नीतीश ने कोई चुनाव नहीं लड़ा है। अब आपको बताते हैं कि नीतीश के जीवन में अटल बिहारी वाजपेयी कैसे आए। बात 2000 के विधानसभा चुनाव की है। किसी एक पार्टी का गठबंधन को बहुमत नहीं मिला था। तब नीतीश अटल सरकार के कृषि मंत्री थे। चुनाव के बाद अटल जी के कहने पर भाजपा के समर्थन से ही नीतीश ने पहली बार 3 मार्च 2000 को बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। हालाँकि बहुमत नहीं मिलने के कारण उन्होंने सात दिन में ही इस्तीफा दे दिया। उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी की तरह ही इस्तीफा देते हुए कहा कि वो जोड़ तोड़ से सरकार नहीं बनाना चाहते। अटल बिहारी वाजपेयी ने भी उन्नीस सौ छियानवे में 16 दिन तक प्रधानमंत्री रहने के बाद यही बात कहते हुए इस्तीफा दे दिया था। 2004 में Nitish Kumar एनडीए से अलग होकर लालू यादव के करीब आ गए। लालू और नीतीश दोनों यूपीए वन में मंत्री बने। लालू रेल मंत्री बने तो नीतीश कोल और स्टील मंत्री बने, लेकिन नीतीश की नजर तो बिहार सीएम की कुर्सी पर थी। 2005 के विधानसभा चुनाव से पहले वो वापस एनडीए में आ गए। अक्टूबर 2005 में चुनाव में एनडीए को बहुमत मिला और नीतीश मुख्यमंत्री बन गए। बात 2013 की है। भाजपा की तरफ से नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री उम्मीदवार घोषित किए जाने से नाराज होकर Nitish Kumar ने एनडीए छोड़ दिया था। 2015 में नीतीश की जदयू राजद और कांग्रेस के साथ महागठबंधन में शामिल हो गई। चुनाव में महागठबंधन को बहुमत मिला। राजद ने 80, जदयू ने 71 और कांग्रेस ने 27 सीटें जीती। Nitish Kumar सीएम बने और तेजस्वी यादव डिप्टी सीएम। जुलाई 2017 में तेजस्वी यादव पर भ्रष्टाचार के आरोप लगने पर नीतीश न सिर्फ महागठबंधन से अलग हुए बल्कि सीएम पद से भी इस्तीफा दे दिया। 26 जुलाई को नीतीश महागठबंधन से अलग हुए और 27 जुलाई को एनडीए के समर्थन से छठवीं बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। नीतीश अब तक छह बार एनडीए के समर्थन से और दो बार महागठबंधन के समर्थन से सीएम रह चुके हैं। नीतीश नौवीं बार सीएम बीजेपी के समर्थन से बनने जा रहे हैं।